Hello friends, SG exam YouTube channel आप सभी का स्वागत है। दोस्तों अभी अभी जेट 2021 के सेकंड राउंड का रिजल्ट आ चुका है, फर्स्ट काउंसलिंग के सेकंड राउंड का। तो देखिए यहाँ से तो आप कट ऑफ डाउनलोड कर सकते हैं कि क्या कट ऑफ रही, और देखिए यहाँ पर साफ साफ लिखा हुआ है कि जो सेकंड लिस्ट है वो आ चुकी है। आप लोगों को किस तरह से अपना रिजल्ट देखना है ये आप लोग मैं आपको बता देता हूँ किस तरह से आप लोगों को अपना रिजल्ट देखना है। सबसे पहले आपको यहाँ से देखिए थ्री डॉट्स पे आपको क्लिक करना है और थ्री डॉट्स पे क्लिक करने के बाद आपको सीधा देखिए ये ऐसा इंटरफेस मिलेगा। इसमें आपको कैंडिडेट लॉगिन पे क्लिक करना है सेकंड नंबर पे। जैसे ही कैंडिडेट लॉगिन पे क्लिक करेंगे यहाँ पर आपको अपना रजिस्ट्रेशन नंबर डालना है और यहाँ पर आपको अपना पासवर्ड डाल देना है, ठीक है। रजिस्ट्रेशन नंबर डाल दीजिए और पासवर्ड डाल दीजिए, सीधा आपको लॉगिन कर लेना है। जैसे ही आप लॉगिन करेंगे यहाँ पर आपके पास कैंडिडेट का सब कुछ आ जाएगा और जो कैंडिडेट है उसका आ जाएगा। और यहाँ पर देखिए यहाँ पर इस तरह से आ जाएगा। यहाँ पर देखिए ये साफ साफ लिखा हुआ आ रहा है, इसमें देखिए print counselling second round, first counselling second round. तो इस पर आपको क्लिक कर देना है और इस पर क्लिक करने के बाद आपको देख लेना है कि आपके पास जो जिसके भी देखिए जिस भी कैंडिडेट के ये नहीं आया हो उसका मतलब डेफिनेटली साफ है कि पिछली बार भी कई बच्चों की हुआ था कि print first counselling first result ये वाला ऑप्शन नहीं आया था ऊपर वाला, तो बच्चे बार बार पूछ रहे थे कि सर मेरा क्या हुआ, मेरा क्या हुआ, सर मेरे तो रिजल्ट शो ही नहीं कर रहा। तो उसका मीन ये था कि उसको कॉलेज मिला नहीं था और इस बार जिसके यहाँ नहीं आया हो हो सकता है कि उसको कॉलेज चेंज नहीं हुआ हो या आने के बाद भी कॉलेज चेंज ना हो, वो इसको खोलकर ओपन करने के बाद ही आप लोगों को पता चलेगा, ठीक है। तो एक बार मैं इसे ओपन कर लेता हूँ, उसके बाद पता लग जाएगा कि किस तरह से क्या रिजल्ट रहा है जो भी है। तो देखिए मैं इस पर क्लिक करता हूँ, जैसे ही हम क्लिक करेंगे यहाँ पर देखिए सीधा सीधा यहाँ पर ये इंटरफेस आ जाएगा और इसमें देखिए सारी चीज़ें साफ साफ लिखी हुई है, मुख्य बिंदु इंपॉर्टेंट जो पॉइंट्स हैं वो सारे लिखे हुए हैं। और देखिए यहाँ पर देखिए इस कैंडिडेट को पहले भी यही कॉलेज थी और अब भी यही कॉलेज है, कॉलेज ऑफ एग्रीकल्चर भरतपुर। तो यही लास्ट ईयर भी ये, लास्ट टाइम भी फर्स्ट काउंसलिंग में भी यही कॉलेज थी और सेकंड टाइम में भी यही कॉलेज है। तो इनका मतलब इनका चेंज नहीं हुआ है। अगर फिर से अगर ये ऑनलाइन अगर करवाना चाहते हैं तो अपवर्ड रिक्वेस्ट के लिए इनको फिर से वही एट हंड्रेड रुपीज़ चार्ज करना होगा। और अगर एक्सेप्ट करते हैं तो ये वाली अप्रोक्सीमेशन जो फीस है उसमें से वन थाउजेंड ऑनलाइन जमा करवानी होगी और बाकी की जो फीस है वो आपको कॉलेज में जाके जमा करवानी होगी। तो I think सभी बच्चों को पता लग गया होगा किस तरह से आपको रिजल्ट देखना है।